Hi guys, welcome to channel Movies Insane. आज एक्सप्लेनेशन होने वाली है बहुत ही interesting and mysterious movie Happy Death Day के बारे में। मूवी को 2017 में रिलीज़ किया गया। मूवी की IMDb rating 6.6 out of 10 and इसे रॉटन टोमेटोज पे 71% थम्स अप मिला। मूवी का total time duration 1 hour 36 minutes है। मूवी को Horror कॉन्सेप्ट पर बनाया गया है, but it is not a straight up horror. Movie का स्टार्ट होता है और हम एक कॉलेज बिल्डिंग को देखते हैं जहां ट्री नामी लड़की Carter नामी लड़के के रूम में जागती है। वो उसे कहता है कि कल रात पार्टी में उसने काफ़ी नशा कर लिया था, जिस वजह से वो Carter के रूम में है। अब उसे काफ़ी हेडेक था और वो Carter से हेडेक की मेडिसिन्स मांगती है। हम देखते हैं कि ट्री को एक फ़ोन कॉल आता है जो कि उसके डैड का था, जिसे वो इग्नोर करती है। और इस दिन 18 सितंबर मंडे ट्री का बर्थडे होता है। ट्री Carter को किसी को कुछ ना बताने का कह बाहर निकलती है, जहां वो कुछ एक्टिविटीज़ को होता देखती है, जैसे कार का सिग्नल बजना, वाटर स्प्रिंग ऑन हो जाना, एक लड़के का बेहोश होना। रास्ते में वो टिम नामी एक लड़के से मिलती है जो उससे पूछता है कि ट्री उसके मैसेजेस का रिप्लाई क्यों नहीं दे रही। ट्री ने टिम को शायद एक बार डेट किया था और अब वो कंटिन्यू नहीं करना चाहती थी। वो उसे कहती है कि वो उसके टाइप का लड़का नहीं है और फिर अपने हॉस्टल आती है, जहां वो अपने हॉस्टल की हेड गर्ल डैनियल से मिलती है और उसकी रूममेट लॉरी उसे बर्थडे विश करती है और अपने हाथों से बनाया कपकेक उसे देती है। पर यह कह कि उसे मोटा नहीं होना, ट्री उस केक को डस्टबिन में फेंक देती है। दरअसल ट्री और उसकी मॉम की बर्थडे सेम डेट को होती थी और उसके मॉम के गुजर जाने के बाद ट्री को अपना बर्थडे सेलिब्रेट करने में कोई इंटरेस्ट नहीं था और शायद यही वजह थी ट्री का बिहेवियर बहुत रूड हो चुका था। अब वो अपनी क्लास आती है जहां हम ट्री के बिहेवियर में उसकी टीचर के लिए काफ़ी इंटरेस्ट देखते हैं। क्लास के बाद ट्री की अपने फ्रेंड्स के साथ मीटिंग होती है जहां Carter उसे मिलता है, जो ट्री का ब्रेसलेट उसे देता है जो ट्री Carter के रूम में भूल गई थी। इसके बाद ट्री हॉस्पिटल आती है। वो हॉस्पिटल में लॉरी से मिलती है जो उसे ये बताती है कि वो डबल शिफ्ट कर रही है और साथ ही वो ट्री को प्रोफेसर को डेट करने से मना भी करती है। अब वो प्रोफेसर ग्रेगरी से मिलती है जिन्हें हमने क्लास में देखा था, क्योंकि ट्री का प्रोफेसर ग्रेगरी के साथ अफेयर था। डॉक्टर ग्रेगरी से मिलते वक्त उनकी वाइफ वहां आ जाती है। In actual doctor Gregory married थे, पर ट्री और प्रोफेसर कुछ भी अपनी वाइफ पर एक्सपोज ना करते हुए नॉर्मल बिहेव करने लगते हैं। इसके बाद ट्री वापस हॉस्टल आती है और शाम में पार्टी में जाने के लिए रेडी होने लगती है। डैनियल हॉस्टल की इंचार्ज ट्री को पार्टी में जल्दी आने का कहती है। अब उस पार्टी में जाते वक्त ट्री अपने डैड का वॉइस नोट सुनती है जो उसे ये कहते हैं कि वो घंटों तक रेस्टोरेंट में ट्री का वेट कर रहे थे पर वो नहीं आई।
पार्टी में जाने के लिए एक टनल क्रॉस करते हुए उसे एक मास्क्ड इंसान दिखता है, जिसने ट्री के कॉलेज का मस्केट पहना हुआ था। वो ट्री का पीछा करने लगता है और मौका मिलते ही वो ट्री को मार देता है। अब ट्री के मरते ही उसकी आंख फिर से Carter के रूम में खुलती है। फर्स्टली ट्री इस सबको इंसिडेंट या Horror ड्रीम समझती है, पर फिर सब कुछ वही होने लगता है जो ट्री ने पहले से फेस किया था। कुछ भी डिफरेंट नहीं था, मानो जैसे ये दिन 18 सितंबर मंडे रीसेट हो गया हो। अब वो हॉस्टल जाती है, अपनी रूममेट से मिलती है और सब कुछ वैसा ही होता है। पर इस बार ट्री पार्टी में जाने के लिए टनल को यूज़ नहीं करती। वो पार्टी में पहुंचती है जहां उसे ये पता चलता है कि ये पार्टी उसके बर्थडे के लिए सरप्राइज रखी गई थी। वो काफ़ी इंजॉय कर रहे होते हैं कि हम फिर से उसी मास्क्ड मैन को देखते हैं जो ट्री के फ्रेंड को मारने के बाद ट्री पर हमला करता है और उसे मारने में कामयाब हो जाता है। और इसके बाद ट्री एक बार फिर Carter के रूम में उठती है जो काफ़ी घबराई होती है। और हर बार ट्री के जागने के बाद किसी को भी पिछली बात याद नहीं रहती, मतलब ट्री के अलावा और किसी को भी कुछ भी याद नहीं रहता। अब इसके बाद ट्री खुद को बचाने के लिए रूम में लॉक कर देती है और पार्टी में जाने से अवॉइड करती है, पर वो मास्क्ड मैन पहले से ही ट्री के रूम में मौजूद होता है जो एक बार फिर ट्री को सक्सेसफुली मार देता है। अब अगेन एक बार फिर ट्री Carter के रूम में उठती है और इस बार वो Carter को अपने साथ हुए इंसिडेंट्स के बारे में बताती है कि वो एक ही दिन में फंस गई है और एक ही दिन को बार बार जी रही है। ये सुनने के बाद Carter उसे सस्पेक्ट लिस्ट बनाने का कहता है, जिससे ट्री को ये पता लग जाएगा कि वो मास्क्ड मैन कौन है जो उसे मारना चाहता है, क्योंकि ट्री के रूड बिहेवियर की वजह से काफ़ी लोग उसे नापसंद करते थे और हर बार ट्री कातिल का चेहरा देखने में नाकाम रही थी। एंड जब वो ये पता लगा लेगी कि मास्क के पीछे कौन है तो इससे पहले कि वो ट्री को मारे, ट्री उसे मार सकती है। एंड वैसे भी ट्री के पास फ़िलहाल अनलिमिटेड लाइफ्स हैं एंड न्यू डे स्टार्ट होने पर किसी को कुछ भी याद नहीं रहेगा। ट्री को यह आइडिया काफ़ी पसंद आता है। अब वो सस्पेक्ट लिस्ट बनाती है और सभी उन लोगों को लिस्ट में शामिल करती है जिनके साथ ट्री ने कुछ बुरा किया था, और फिर एक एक कर अपने सभी सस्पेक्ट्स को मॉनिटर करने लगती है, जिससे उसे बहुत सी बातें पता लगती हैं, जैसे कि टिम गे है, डैनियल स्टेफनी और उसकी सस्पेक्ट लिस्ट में कोई भी उसका मर्डरर नहीं है। और इस सब का पता लगाते ट्री मल्टीपल टाइम्स मरती है। और अब जब वो जागती है तो उसकी तबीयत काफ़ी बिगड़ चुकी होती है। उसे हॉस्पिटलाइज किया जाता है जहां डॉक्टर ग्रेगरी उसे बताते हैं कि ट्री को काफ़ी सीवियर इंजरीज आई हैं। उन्होंने ट्री की बॉडी को स्कैन किया, जिसके बाद उन्हें ये पता चला कि ट्री को जहां इंजरीज हुई हैं उसके बाद उसका ज़िंदा रहना काफ़ी ताज्जुब की बात है। जिसे सुनने के बाद ट्री को ये एहसास हो जाता है कि हर बार मरने के बाद वो वीक होती जा रही है।
और ऐसे ही अगर वो हर लाइफ में मरती रही तो इतनी वीक हो जाएगी कि शायद दोबारा उठ ना सके। अब उसके लिए मर्डरर को जल्दी ढूंढना बहुत ज़रूरी हो गया था। वो हॉस्पिटल से ग्रेगरी की कार चुरा कर भागती है, पर वो मास्क्ड मैन उसका पीछा करता है। अपनी जान बचाने के लिए ट्री काफ़ी फास्ट ड्राइव करती है, जिस वजह से उसे पुलिस रोक लेती है। ट्री को ये लगता है कि वो पुलिस स्टेशन में सेफ रहेगी और इसलिए वो खुशी खुशी पुलिस स्टेशन जाने के लिए तैयार हो जाती है। पर एक बार फिर वो मास्क्ड मैन वहाँ आता है और उसे जलाकर मार देने में कामयाब हो जाता है। अब नेक्स्ट टाइम उठने पर ट्री फिर से कार्टर को सारी बात समझाती है। रेस्टोरेंट में बातें करते वक्त ट्री की नज़र एक न्यूज़ पर पड़ती है, जहां वो एक किलर जॉन के बारे में सुनती है जिसने अब तक छह लड़कियों को मार दिया था और वो ट्री के कॉलेज कैंपस वाले हॉस्पिटल में एडमिट था और ट्री को लगता है कि जॉन ने ही उसका मर्डर किया है क्योंकि वो एक सीरियल किलर है एंड काफ़ी लड़कियों को फॉर नो रीज़न मार चुका है। ये सुनते ही ट्री फ़ौरन हॉस्पिटल जाती है, पर जॉन एक पुलिस ऑफिसर को मारकर पहले ही फ्री हो चुका था। वो ट्री पर हमला करता है पर उसे बचाने कार्टर वहां आ जाता है। अब उन दोनों में हाथापाई होती है और जॉन कार्टर को भी मार देता है। After playing hide and seek Tree John को मारने वाली होती है, पर she realise कि जॉन ने कार्टर को मार दिया है। अगर ट्री जॉन को मार देती है तो उसे दोबारा सेम डे में आने का मौका नहीं मिलेगा। मीन्स वो 18 सितंबर से 19 सितंबर में जा पाएगी और इस तरह कार्टर मरा रह जाएगा। और क्योंकि वो कार्टर को पसंद करने लगी थी, वो ऐसा बिल्कुल नहीं चाहती थी, तो ट्री खुद को फांसी लगाकर मार देती है। अब नेक्स्ट टाइम जब वो उठती है तो वो काफ़ी बदल चुकी थी। अब वो हेल्प करने लगी थी और साथ ही वो लॉरी और अपने फादर से अपने बैड बिहेवियर के लिए माफ़ी मांगती है। अपने प्रोफेसर से अपने अफेयर को ख़त्म करती है और लंच पर कार्टर से मिलते हुए वो उसे रात में अपने साथ बर्थडे सेलिब्रेट करने का कहती है। ये सब करने के बाद ट्री प्रॉपरली रेडी होकर हॉस्पिटल जाती है क्योंकि वो जॉन को मारने वाली थी और लास्ट टाइम उनकी फ़ाइट हॉस्पिटल में ही हुई थी और इस फंसे हुए दिन से निकलने का बस यही तरीका था कि वो अपने मर्डरर को मार दे। अब with the proper planning Tree और जॉन के बीच में फ़ाइट होती है और फिर फाइनली ट्री जॉन को मारने में कामयाब हो जाती है। इसके बाद वो कार्टर के साथ अपनी बर्थडे सेलिब्रेट करती है और लॉरी का बनाया कपकेक खाती है। अब यहाँ मूवी एक बार फिर Mystery रिपीट करती है और फिर से सब कुछ वैसा ही होने लगता है। फिर से 18 सितंबर था एंड सेम एक्शंस। ट्री बहुत डर जाती है क्योंकि अब तो उसने अपने मर्डरर को भी मार दिया था, पर still she is in the same day. वो शहर छोड़कर भागने का सोचती है। अब ट्री अपने हॉस्टल आती है जहां अपनी रूममेट लॉरी के साथ बातें करते हुए उसे ये पता लगता है कि कपकेक में जहर था और क्योंकि उसने वो कपकेक रात को खाया वो नींद में ही मारी गई थी और जॉन को हॉस्पिटल में ड्रग्स देकर फरार भी लॉरी ने करवाया था।
लॉरी कन्फेस करती है कि वो भी ग्रेगरी को चाहती है और क्योंकि ट्री का अफेयर ग्रेगरी के साथ है तो बस इतनी सी बात की वजह से वो उसे मारना चाहती है। उन दोनों के बीच हाथापाई होती है। ट्री खुद को बचाते हुए लॉरी को विंडो की तरफ फोर्स करती है और लॉरी की विंडो से नीचे गिरने पर मौत हो जाती है। इसके बाद पुलिस वहां आती है और लॉरी को साइको डिक्लेयर करती है। इस तरह से ट्री सेफ हो जाती है। ट्री ये सारी बातें Carter को बताती है। अब नेक्स्ट सीन में हम ट्री को फिर से Carter के रूम में सोया हुआ देखते हैं और उठने पर वो ये जान पाती है कि आज का दिन 19 सितंबर है, यानी कि वो टाइम लूप से बाहर आ गई थी और अब वो Carter के साथ रिलेशन में भी थी। तो गाइज मेरे हिसाब से मूवी काफ़ी इंटरेस्टिंग है। मूवी में हम ट्री के करेक्टर की एवोल्यूशन को देखते हैं, अपनी माँ के गुजरने, इस टाइम लूप में फंसने और यहाँ से निकलने के बाद तक। गाइज आप अपनी व्यूज़ मुझसे कमेंट सेक्शन में ज़रूर शेयर करें और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें। अब हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।